उत्तर प्रदेश में राज्यसभा चुनाव के लिए सपा ने अपनी तीनों सीटों पर कैंडिडेट उतार दिए हैं। dimple yadav का राज्यसभा जाना बुधवार तक लगभग तय माना जा रहा था, लेकिन सपा प्रमुख akhilesh yadav ने तीसरी राज्यसभा सीट पर आरएलडी चीफ jayant chaudhary को प्रत्याशी बना दिया। ऐसे में अब dimple yadav राज्यसभा नहीं जा रही हैं, जिसके बाद अब उनके आजमगढ़ लोकसभा सीट से उपचुनाव लड़ने की चर्चा तेज हो गई है। वहीं चुनाव आयोग ने बुधवार को आजमगढ़ और रामपुर लोकसभा सीट पर उपचुनाव की घोषणा की है। सूबे की इन दोनों सीटों पर 23 जून को उपचुनाव है। ऐसे में सूत्रों का कहना है कि आजमगढ़ लोकसभा सीट से akhilesh yadav अपनी पत्नी dimple yadav को कैंडिडेट बना सकते हैं। बताया जा रहा है कि akhilesh yadav किसी भी सूरत में आजमगढ़ सीट खोना नहीं चाहते, इसलिए उन्होंने वहां से dimple yadav को उतारने की तैयारी की है। बता दें कि आजमगढ़ संसदीय सीट छोड़ने के बाद akhilesh yadav कई बार आजमगढ़ का दौरा कर चुके हैं। इस दौरान वो लोगों का, कार्यकर्ताओं का मन भी टटोल चुके हैं। ऐसे में यादव परिवार से बाहर किसी दूसरे नेता को टिकट देकर उपचुनाव में उतारने पर स्थानीय नेताओं से बगावत का खतरा माना जा रहा है। आजमगढ़ लोकसभा सीट पर 19 लाख मतदाता हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा करीब साढ़े चार लाख वोट यादव के हैं। मुस्लिम और दलित तीन तीन लाख हैं, जबकि शेष अन्य जाति हैं। ओबीसी में यादव जिस तरह से सपा के कोर वोटर रहे हैं, तो वहीं दलितों में बीएसपी का मूल वोट बैंक माने जाने वाले जाटवों की संख्या भी अधिक है। बीएसपी ने शाह आलम उर्फ गुड्डू जमाली को प्रत्याशी बनाकर मुस्लिम और दलित को एकजुट रखने का दांव पहले ही चल दिया है। वहीं सपा के सामने आजमगढ़ में अपने विजय रथ को जारी रखने के लिए बड़ी चुनौती खड़ी हो गई है। पिता की सियासी विरासत संभालने के लिए akhilesh yadav जिस तरह 2019 में आजमगढ़ सीट से चुनाव मैदान में उतरे थे, उसी तर्ज पर सपा अब akhilesh yadav की सीट से dimple yadav को चुनाव मैदान में उतारकर यादव मुस्लिम वोटों के समीकरण के सहारे अपने सियासी वर्चस्व को बनाए रखना चाह रही है। दरअसल सपा ने अपने कोटे की तीन राज्यसभा सीटों के लिए कैंडिडेट घोषित कर दिए हैं। इसमें सपा के टिकट पर जावेद अली राज्यसभा जा रहे हैं, तो वहीं निर्दलीय कपिल सिब्बल और आरएलडी प्रमुख jayant chaudhary को सपा ने समर्थन दे दिया है। सूत्रों का ये भी कहना है कि सपा प्रमुख akhilesh yadav के सामने दिल्ली में अपने सरकारी बंगले को बचाए रखने के लिए पत्नी dimple yadav को संसद भेजना मजबूरी बन गया है। dimple yadav 2019 के लोकसभा चुनाव में कन्नौज सीट से हार गई थी और akhilesh yadav आजमगढ़ से जीत गए थे। 2022 के विधानसभा चुनाव में akhilesh yadav करहल सीट से विधायक चुने गए हैं। इसके बाद उन्होंने आजमगढ़ लोकसभा सीट से इस्तीफा दे दिया था। अगर ऐसा ही रहा तो उन्हें दिल्ली का सरकारी बंगला खाली करना पड़ सकता है। फिलहाल यूपी की दोनों खाली लोकसभा सीटों पर उपचुनाव की घोषणा हो गई है। ऐसे में dimple yadav का आजमगढ़ सीट से चुनाव लड़ने की चर्चा भी तेज हो गई है। हालांकि बीच-बीच में कई नाम आते रहे, लेकिन बदले हुए हालात में dimple yadav का दावा सबसे मजबूत माना जा रहा है। Desk report, DK news.